मेन अगर आप देखेंगे, अगर आपने अभी थोड़े दिन पहले देखा हो तो मोदी जी ने यह घोषणा करी थी कि आने वाले डेढ़ साल में दस लाख से ज्यादा सरकारी भर्तियाँ की जाएँगी। तो वहाँ से एसएससी ने कुछ दिन बाद डिक्लेयर कर दिया कि सत्तर हजार वैकेंसीज हम और बढ़ा रहे हैं। रेलवे ने ग्रुप डी का एग्जाम जो है उसकी प्रक्रिया तेज कर दी। मध्य प्रदेश में जो हमारे मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने अभी कुछ दिन पहले एक रैली में कहा कि सवा लाख से ज्यादा सरकारी भर्तियाँ आने वाले दो साल में हम करने वाले हैं। उसका वीडियो भी मैं आपको भी दिखाऊँगा।
हम दो साल के अंदर सवा लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी देंगे, जिसमें डेढ़ लाख के पद भी भरे जाएँगे। और उसके साथ सबको सरकारी नौकरी ना मिल सके तो बाकी मुख्यमंत्री संत रविदास स्वरोजगार योजना।
कहने का मतलब यह है कि अब जो है, क्योंकि चुनाव भी करीब है, सारी चीजें अब एकदम अनुकूल चल रही है और सारी चीजों की प्रक्रियाएँ भी तेज हो चुकी हैं। पटवारी वैकेंसी की भी बहुत लंबे समय से हम सुनते आ रहे हैं, है ना, MP SI हो गया, कांस्टेबल हो गया, अदर राज्य की जो परीक्षाएँ हो गई, तो अब इन सब चीजों को देख के लग रहा है कि शायद जल्द ही वैकेंसीज आ सकती हैं। अंदर की जो प्रक्रिया है वो सभी चल रही हैं। तो मोदी जी ने जो दबाव दिया है सारे राज्यों पर और सारी जो रिक्रूटमेंट एजेंसीज हैं, तो अब ऐसा लग रहा है कि शायद अब आने वाले समय में वैकेंसीज काफी सारी आएँगी। लेकिन मेन मुद्दा जो अभी सबसे ज्यादा गहराया हुआ है वो ये है, ये एक्चुअली एक इंटरनल डिपार्टमेंटल नोटिस है, है ना। ये आप कई लोग व्यापम की वेबसाइट पे ढूंढ रहे हैं कहीं, तो अभी ये नहीं मिलेगा। ये डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट भेजा गया एक नोटिस है जो 24 तारीख को जारी हुआ था, है ना, 24 तारीख को जारी हुआ था, लेकिन लीक ये कल हुआ है। अब देखिए इसमें आप थोड़ा सा शायद आपको क्लियर दिख रहा हो, अगर हम यहाँ पे बात करें कांस्टेबल की, तो कांस्टेबल का तो पहले ही हमारे मुख्यमंत्री जी ने बता दिया था कि अब जो है फिजिकल के भी 50% मार्क्स रहेंगे, तो ये तो पहले से पता था, है ना। तो अब से क्योंकि कांस्टेबल की 5000 भर्तियों की भी प्रक्रिया चल रही है, बहुत बार सुनने में भी आ रहा है कि शायद आने वाले 2-3 महीने के अंदर कांस्टेबल पहले आ जाए या 5000 वैकेंसीज का डिक्लेरेशन कभी भी हो जाए, क्योंकि प्रोसेस होगी, एग्जाम होगा, रिजल्ट आएगा, फिर चुनाव में ड्यूटी लगानी है, मैन पावर वैसे ही बहुत कम है, MP SI के पद 5 साल से खाली पड़े हैं, तो समस्या तो है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि वैकेंसीज ये निकल सकती हैं, है ना। तो पहले चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। आपका 100 नंबर का पहले भी रिटर्न पेपर होता था, अभी भी होगा, लेकिन अब उसकी वैल्यू 50% हो जाएगी। अभी तक ये होता था कि आप केवल फिजिकल निकालिए और आप जो है बस आपको क्वालिफाई करना है, लेकिन मेन जो मेरिट लिस्ट है वो आपके मार्क्स जो एग्जाम में होते थे, रिटर्न एग्जाम में जो होते थे, उसके आधार पे तय होते थे। लेकिन अब से फिजिकल में भी आपको मार्क्स दिए जाएँगे जो कि 50% रहेंगे, और जो आपका रिटन टेस्ट है, जो आपकी लिखित परीक्षा है, उसके भी 100 नंबर में से 50% वेटेज उसका भी रहेगा। यानी 200 नंबर की अगर परीक्षा है तो रिटन और फिजिकल दोनों का 50-50% कंट्रीब्यूशन रहेगा, और ये जो अभी 5000 नई भर्ती आने वाली है उससे ये नियम लागू हो जाएगा। लेकिन सबसे ज्यादा जो आश्चर्य सभी को हुआ है वो है MP SI की वैकेंसी को लेकर।
ठीक है, मैं आपको इसका आश्चर्य का कारण भी बताता हूं, क्योंकि पहले आपको पता है कि अगर हम, आ, फिजिकल को और इंटरव्यू को हटा भी दें तो पहले केवल 200 नंबर का पेपर होता था, दो पेपर होते थे 100-100 नंबर के, आपको पता ही है बहुत अच्छे से। अब उसको सीधा 600 नंबर का कर दिया है, है ना, यानी 600 नंबर का आपका रिटर्न पेपर होगा जिसका रोल 80% रहेगा। तो आपको पहले इसको क्लियर करना है, इसके बाद फिर आपका एक फिजिकल टेस्ट होगा, उसके भी मार्क्स रहेंगे जिसका रोल 13.3% है। उसके बाद आपका एक साक्षात्कार यानी इंटरव्यू होगा जिसके 50 मार्क्स रहेंगे, जिसका रोल सिक्स परसेंट, 6.7% रहेगा। तो ऐसे 750 नंबर पर आपका जो सिलेक्शन है वो तय होगा। ठीक है, मतलब ये जो प्रक्रिया देख के लग रही है, इसमें बच्चों की अलग-अलग राय आई, कोई लग रहा, कोई कह रहा है कि सर ये अब तो यूपीएससी एमपीपीएससी जैसा रिक्रूटमेंट प्रोसेस लगने लगा है, है ना, पता नहीं एमपीएसआई को आईएएस बनाना चाहते हैं क्या बनाना चाहते हैं, जो भी है, है ना। हमारे लिए ये आश्चर्य का मुद्दा इसलिए ज्यादा है क्योंकि पहले पैटर्न सिंपल था, ज्यादा मार्क्स का नहीं होता था, लेकिन अगर आप दूसरे राज्यों से कंपेयर करेंगे ना तो ये इस प्रकार का पैटर्न कई सारे राज्यों में चल रहा है, अधिकतर राज्यों में चल रहा है। मध्य प्रदेश में आप ऐसा बोल सकते हो कि बदलाव लेट हुआ है क्योंकि ये कई राज्यों में चल रहा है। अब आपका सबसे बड़ा जो इसमें प्रश्न है वो ये है कि इस 600 नंबर में क्या रहेगा, है ना। इस 600 नंबर में प्री होगा कि मेंस होगा? कई सारे लोगों ने, बुद्धिजीवियों ने अपनी अपनी राय व्यक्त कर दी है, कई लोगों ने तो दावा कर दिया कि ऐसे ही होगा। देखिए, मेरा ये मानना है, हो सकता है आपका दावा सही निकल जाए, हो सकता है तुक्का बैठ जाए, हो सकता है जो भी हो, लेकिन मैं पर्सनली इस पे कल भी वीडियो बना सकता था, लेकिन मैं पहले इंतजार कर रहा था कि अगर कोई जानकारी मिल जाती है, कोई नोटिस आ जाता है या कुछ पता चलता है तो इसके बारे में कुछ कहना सही रहेगा, अदरवाइज कोई मतलब नहीं है अपना अनुमान लगाने से, है ना, और बच्चों को बेवजह गुमराह करने से। तो मैं आपको एक ही चीज सजेस्ट करूंगा, कोई आपसे कहेगा कि इसके 3 पेपर होंगे, कोई आपसे कहेगा कि प्री प्लस मेंस होगा, पहले प्री होगा फिर आप उसको क्वालिफाई करो फिर मेंस होगा, कोई कहेगा प्री पुराना पैटर्न का रहेगा जिसमें आपका जीएस और सारी चीजें हो जाएगी, मेंस में कुछ और रहेगा। देखो, हो सकता है उनका अनुमान सही हो, हो सकता है उनका तुक्का सही बैठ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरा आपको एक ही सजेशन है, जो मेरी एकदम खुली राय है वो ये है कि सब्जेक्ट्स नहीं चेंज होंगे, विषय वही रहेंगे। आपको maths, reasoning, English, Hindi, GS, science, MPG के, करंट अफेयर्स ये पढ़ना पड़ेगा, है ना। और ये तो आप आज भी पढ़ रहे हो, है ना। आज अगर 200 नंबर की परीक्षा है तब भी आप इन्हीं विषय को पढ़ रहे हो, कल को 600 नंबर की परीक्षा हो जाएगी तब भी आप इन्हीं विषयों को पढ़ेंगे। तो आपको गुमराह नहीं होना है, इसको बहुत बड़ा मुद्दा बांध के नहीं बैठ जाना है, जैसा कई बच्चे की सर ये क्या हो गया। यार जो आपके साथ हुआ है वो सबके साथ होगा, ऐसा तो है नहीं कि आप अकेले उसमें फंसने वाले हो या आपकी समस्या इसमें हो गई है। जो होगा सबके साथ होगा। और ये तो आप ऐसे समझ लीजिए कि पहले जो पैटर्न था उसको इन्होंने एकदम हटा दिया तो सबको अब जीरो लेवल पे ले आए, तो ये तो और अच्छा मौका है हमारे लिए कि हम एक नए सिरे से तैयारी करें। लेकिन अच्छा होगा बुरा होगा ये बात की बात है, विषय वही रहेंगे, पढ़ना आपको वही रहेगा। तो मेन मुद्दे की बात यह है कि कोई क्या बोल रहा है, क्या दावा कर रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। विषय वही है, तैयारी वही है, पढ़ना उसी मजबूती के साथ है। तो आपका मेन काम पढ़ाई पे आपका फोकस होना चाहिए, बजाय इस चीज को मुद्दा बना के बैठ जाना कि ये क्या हो गया वो क्या हो गया। देखो, या तो फिर आप सब काम छोड़ के इसके धरना प्रदर्शन में लग जाओ कि नहीं ये होना ही नहीं चाहिए, तो आप उस काम में लग जाइए, या फिर अगर सरकार मन बना चुकी है कि नहीं इस चीज को हम इंप्लीमेंट करेंगे, तो फिर आप इसके हिसाब से तैयारी करिए। लेकिन मेरा यह मानना है कि मार्क्स जैसे क्या होता था पहले, मान लीजिए आप दो, 200 प्रश्न होते थे, एक एक नंबर के होते थे, हो सकता है अब दो नंबर के हो, हो सकता है उसको बांट दें कि पहले प्री 200 नंबर का होगा। मैं आपको दसों ऑप्शंस बता सकता हूं 600 में क्या-क्या हो सकते हैं, और मुझसे ज्यादा कई लोग बता चुके हैं और अभी और बताएंगे, है ना। कोई मतलब नहीं अपनी बुद्धि इन चीजों में भ्रष्ट करने से, कोई मतलब नहीं है। पहले 200 नंबर का होगा, फिर 400 का होगा, 200 200 के तीन होंगे, है ना। 200 नंबर का जो पेपर है वो दो दो नंबर के रहेंगे, उसके बाद कोई मतलब नहीं इन चीजों से। मेरा सिंपल सा सजेशन है, जो भी होगा सबके लिए होगा, है ना। क्वेश्चंस की संख्या कम रहेगी, हो सकता है मार्क्स बढ़ जाएं, हो सकता है प्री और मेंस में डिवाइड हो जाए, लेकिन हमारी तैयारी वही की वही रहेगी, सब्जेक्ट्स वही रहेंगे, पैटर्न वही रहेगा। तो मेरा आपसे निवेदन है कि इन चक्करों में ना पड़े, बदलाव अगर हुआ है उसके लिए तैयार रहें, है ना, और उस हिसाब से आपको कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, है ना। और उससे भी बड़ी बात मैं बता देता हूं कि हम इसको लेकर जब भी फैसला कर सकते हैं जब इसको लेकर कुछ ऑफिशियल आ जाएगा। किसी ने क्या बोल दिया, कोई क्या दावा कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। मैं भी, मैं आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा कि ये 600 क्या डिवाइड करा है, क्योंकि मैं आपको गुमराह करना ही नहीं चाहता हूं, है ना। हो सकता है कि बाद में ये जैसे हमने चर्चा करी उसमें डिवाइड हो जाए। आप मुझे बताओ, जो भी हो, प्री और मेंस में भी हो गया तो भी क्या कर लोगे आप, है ना। मैं आज बोलूं कि ये प्री पहले होगा मेंस बाद में होगा तो भी पढ़ना है। मैं बोलूंगा कि आप तो सब विषय पढ़ो तो भी पढ़ना है। तो इन चक्कर में मत फंसो, पढ़ाई पे फोकस करो, अब अपनी तैयारी को और अच्छा कर दो, क्योंकि ये बात निश्चित है कि कांस्टेबल, SI, पटवारी और सारी वैकेंसीज आएंगी, है ना। कब आएगी, अच्छा ये पूछना एक तो आप छोड़ दो कि कब आएगी, क्योंकि आपको कोई भी टीचर नहीं बता सकता, कोई भी व्यक्ति जो है, मतलब हमारे जो गृह मंत्री जी हैं, मुख्य
मंत्री जी हैं या व्यापम है, अगर ये लोग कोई ऑफिशियल बता दे तो ठीक, अदरवाइज कोई नहीं बता सकता। या फिर वहां जाके झगड़ा करो, धरना प्रदर्शन करो, अपनी मांग रखो, वो एक अलग बात है।